हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय सिंह तंवर, आपका बहुत बहुत स्वागत है printing guruji में। दोस्तों आज हम ऐसी डिवाइस की बात करने वाले हैं जिसकी मदद से हम प्रिंटेड पेपर की या फिर आ, किसी भी नेगेटिव पॉजिटिव के डॉट्स की डेंसिटी को माप सकते हैं। जी हां दोस्तों, एक ऐसी डिवाइस जिसका नाम है densitometer. आज हम इसी densitometer के बारे में बात करने वाले हैं। ये कितने तरीके के होते हैं, किस तरीके से ये काम करते हैं और साथ ही इनके क्या इस्तेमाल हैं। तो दोस्तों बिना देर करें चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि डेंसिटी क्या होती है। दोस्तों डेंसिटी किसी भी कलर के डार्कनेस की अमाउंट जो होती है उसे हम डेंसिटी कहते हैं। जैसे जो भी कलर, किसी भी कलर की शेड लाइट टू डार्क होती है तो उसकी डेंसिटी लाइट से होती हुई और डार्क तक बढ़ती जाती है। जिस तरीके से आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये ब्लैक कलर की डेंसिटी है जो कि नीचे आ, कम है और जैसे जैसे वो ऊपर बढ़ती जा रही है, डार्क होती जा रही है, वैसे ही इसकी कलर की डेंसिटी बढ़ती जा रही है। तो ये बेसिकली डेंसिटी का मतलब होता है कि डेंसिटी किसी भी कलर की क्या होती है। अब इसको मापने के लिए जरूरत पड़ी हमें densitometer की। तो densitometer आखिर करता क्या है? तो, तो densitometer जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, densitometer इस तरीके के होते हैं। आजकल मॉडर्न जो densitometer है वो काफी ज्यादा हाई क्वालिटी के आ रहे हैं और साथ ही उनमें बहुत ही बढ़िया रीडिंग्स आती हैं, जिसकी मदद से हम किसी भी इक्विपमेंट या किसी भी printing के दौरान जब हम printing शीट को मेजर करते हैं, उनके डॉट्स को, कलर्स को, तो उनको कैलिबर करने के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है डेंसिटोमीटर्स का। इसलिए जब भी हम प्रिंटेड शीट की बात करें या फिर नेगेटिव पॉजिटिव की बात करें तो उनके ऊपर डॉट्स की डॉट एरिया को या डॉट गेन को मेजर करने के लिए जरूरत पड़ती है हमारे densitometer की। तो बेसिकली densitometer करता क्या है? इसमें फोटो इलेक्ट्रिकल सेल होता है जो लाइट एमिट करता है और वो लाइट जो है, जो एक लाइट की बीम है, वो हमारे कलर पे या जो भी हमारी सरफेस है जिस पे हम मेजर करना चाहते हैं उस पर गिरती है। गिरने के बाद दो तरीके से वो रिएक्ट करती है, या तो वो ट्रांसमिट कर देती है लाइट को, यानी कि अपने आर पार उसको जाने देती है, या फिर वो लाइट को रिफ्लेक्ट कर देती है। ये दो तरीके से आपकी किसी भी प्रिंटेड सरफेस हो या फिर आपका नेगेटिव पॉजिटिव हो, ये बेसिकली बिहेव करते हैं, जिसमें कि नेगेटिव पॉजिटिव जो होते हैं वो लाइट को ट्रांसमिट करने में मदद करते हैं, लेकिन जो कि प्रिंटेड सरफेस होती है, हमारी व्हाइट सरफेस होती है जिसपे हम printing कर रहे होते हैं, वो सरफेस लाइट को रिफ्लेक्ट करती है। तो दो तरीके के densitometer भी होते हैं इनके लिए अलग अलग, एक होता है ट्रांसमिशन densitometer और एक होता है रिफ्लेक्शन densitometer. लेकिन आजकल इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन आता है जिसे हम कॉम्बिनेशन densitometer कहते हैं, जिसकी मदद से आप ट्रांसमिशन भी कर सकते हैं और साथ ही रिफ्लेक्शन भी कर सकते हैं। तो बात कर रहे थे कि densitometer से आप जब मेजर करते हैं तो इसके प्रोसेस में होता क्या है कि जब इसकी लाइट, अगर ये ट्रांसमिशन densitometer है तो इसकी जो लाइट की बीम है वो आपके मटेरियल के आर पार जाने की जो क्षमता है उस पर आपको रीडिंग देती है, यानी कि कितनी लाइट आपके मीडियम के थ्रू एक तरफ से दूसरी तरफ गई, उस लाइट के अमाउंट को वो डेंसिटी कहता है। और डेंसिटी मेजर करने के बाद वो आपको रीडिंग देता है। रीडिंग बेसिकली densitometer में लैब के फॉर्मेट में आती है, साइलैब जिसे कहते हैं हम। साइलैब की बेसिकली जो लैब है उसका फुल फॉर्म है एल से है लाइटनेस और ए से है मेजेंटा या ग्रीन और बी से है ब्लू या येलो। तो ये अमाउंट ऑफ कलर को मेजर करते हैं, जिससे जिसकी मदद से हमें पता चलता है कि जो लाइट ट्रांसमिटेड हुई है वो कितनी अमाउंट में ट्रांसमिट हुई है, जिससे ये जाना जा सकता है कि यहाँ डॉट्स की डेंसिटी क्या है। ये तो बात हुई कि ट्रांसमिशन densitometer में। अब इसके बाद अगर हम बात करें रिफ्लेक्शन जो densitometer होता है जिसमें रिफ्लेक्ट लाइट करती है, उसकी मदद से हम डेंसिटी निकालते हैं, तो वो किस तरीके से वर्क करता है। दोस्तों उसमें हमें जरूरत पड़ती है एक ऐसे प्रिंटेड मटेरियल की जो कि लाइट को ट्रांसमिट नहीं करता है, लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। जैसे कि हमारे प्रिंटेड पेपर, जैसे कि हम जब printing करते हैं किसी भी पेपर पे, तो वो लाइट को करता है रिफ्लेक्ट, जिसकी मदद से हमें कलर्स का जो हमें आभास होता है वो इसी रिफ्लेक्शन densitometer से आप नाप सकते हैं। वो किस तरीके से नाप सकते हैं वो मैं बताता हूं कि जब जो आपकी लाइट की बीम है जब आपके फोटो इलेक्ट्रिकल सेल से पास होती हुई और आपके प्रिंटेड मटेरियल के कलर्स के ऊपर जाती है, तो वहां से जो लाइट एमिट होती है वो आपके वापस फोटो इलेक्ट्रिकल सेल जो होता है वो उसको रीड करता है कि कितनी लाइट वापस और कौन कौन सी लाइट वापस रिफ्लेक्ट होती है कितनी अमाउंट में। इसका मतलब है कि जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है वो वहां कलर नहीं है, यानी कि उसकी जो डिफरेंस है वो कलर को मेजर करता है कि ये कलर कितनी डेंसिटी में यहां पर है, और आपको मॉनिटर पर रीडिंग देता है कि आपके जो कलर्स की जो डेंसिटी है वो क्या है। आजकल जो मॉडर्न densitometer आ रहे हैं वो आपको सी एम वाई के में भी रिजल्ट्स देते हैं, जिसकी मदद से आपको बहुत इजी होता है किसी भी प्रेस ऑपरेटर को कलर को जो आप कलर जिस तरीके से चलाना चाहते हैं उसे कैलिब्रेट करना। यानी कि कहीं पर हो सकता है आपका शान मेजेंटा बहुत ज्यादा हो या बहुत कम हो, तो आप उसे मेजर कर सकते हैं densitometer से और फिर कैलिबर कर सकते हैं आपके मशीन के थ्रू। आप printing जॉब को जैसा आप चाहते हैं वैसा आप प्रिंट कर सकते हैं। तो ये densitometer की जो प्रोसेस है बहुत ही इजी है, साथ ही ये इजी टू यूज है। आप किसी भी तरीके से कभी भी जब भी आपको densitometer मिले तो आप उसे यूज करके देखेंगे तो ये बहुत ही इजी टू यूज होता है, ताकि आपको कलर्स की जो डेंसिटी है वो मालूम चले। तो इसके साथ ही ये जो densitometer है ये आपको हेल्प करता है डॉट गेन, डॉट एरिया और जो कंट्रोल, कलर कंट्रोल करने में मदद करता है। साथ ही जो डॉट्स की डेंसिटी आ रही है वो सही आ रही है या नहीं, इसको पता करने में डॉट densitometer की बहुत बड़ी भूमिका है। अब बात करते हैं कि densitometer कितने तरीके के होते हैं। तो जैसा कि अभी मैंने पहले भी बताया कि तीन तरीके के densitometer हमें देखने को मिलते हैं। पहला होता है ट्रांसमिशन, जो कि बेसिकली जो ट्रांसमिटेड डिवाइस होती है, जो जैसे फिल्म हो गई या जिनसे लाइट ट्रांसमिट हो सकती है, उन मीडियम्स के लिए यूज किया जाता है ट्रांसमिशन densitometer. उसके बाद आता है रिफ्लेक्शन densitometer. तो रिफ्लेक्शन densitometer में होता क्या है कि ये बेसिकली जो प्रिंटेड पेपर्स होते हैं उनको मेजर करने में काम आता है कि उन पर कलर की डेंसिटी क्या है, क्योंकि वहां से लाइट रिफ्लेक्ट होती है। और तीसरा होता है कॉम्बिनेशन densitometer, जिसमें आप रिफ्लेक्शन या फिर ट्रांसमिशन, जिस तरीके का भी आपके पास मीडियम है उस तरीके से आप उसे यूज कर सकते हैं कि आपको अगर आ, किसी तरीके का ट्रांसपेरेंट मीडियम मिलता है जिसपे आपको डॉट्स की डेंसिटी मालूम करनी है तो आप ट्रांसमिशन कर सकते हैं उसमें से, और अगर आपको रिफ्लेक्टेड मटेरियल मिलता है तो आप रिफ्लेक्शन densitometer का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें उसमें बेसिकली सिर्फ एक जो आपका एक स्विच होता है जिसके थ्रू आप चेंज कर सकते हो आपके ट्रांसमिशन और रिफ्लेक्शन में। तो अब बात करें कि किस तरीके से कोई densitometer आपके प्रिंटेड जॉब को के कलर को, कलर के डॉट्स को मेजर कर सकता है, उनकी डेंसिटी को जान सकता है। उसके लिए हम क्या करते हैं, तो उसके लिए हम एक कलर स्ट्रिप वहां पर प्रिंट करते हैं हमारे जॉब के पैरेलल में, जिसकी मदद से हम वहां पर अलग अलग कलर के पैचेस वहां बनाते हैं। यानी कि कलर के पूरी हंड्रेड परसेंट किसी कलर का, जैसे शान है तो हंड्रेड परसेंट शान, उसके बाद फिफ्टी परसेंट शान, और उसके बाद वन थर्ड यानी कि थर्टी थ्री और थर्टी फोर परसेंट और थर्टी परसेंट के इस तरीके से अलग अलग स्ट्रिप में कलर, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि शान, मेजेंटा, येलो, ब्लैक और भी कलर्स को मिक्स करके अलग से एक स्ट्रिप बनाई जाती है, जिससे कि डॉट्स की डेंसिटी को मेजर किया जा सकता है कि यहाँ पर जो हमें चाहिए वही डॉट्स की डेंसिटी आ रही है या नहीं। इन्हें हम कंट्रोल बार्स भी कहते हैं, कंट्रोल स्ट्रिप्स भी कहते हैं। तो ये प्रूफिंग में भी बहुत काम आता है कि जब भी जॉब की प्रूफिंग होती है तो उसमें हमें ये मेजर करने में बहुत हेल्प मिलती है कि जिस तरीके का हमने जॉब को डिजाइन किया है, जिस तरीके के कलर्स हमने उसमें इनपुट किए हैं, तो वही कलर्स हमें आउटपुट में मिल रहे हैं या नहीं, रिजल्ट में मिल रहे हैं या नहीं। और साथ ही कभी जब आपके डिवाइसेस जैसे कि कलर प्रिंटर हो गए, डिजिटल कलर प्रिंटर्स हो गए, या सी टी पी प्रेसेस हो गई, या फिर आपकी जो प्रेस जिसके थ्रू आप प्रिंट कर रहे हैं उनके कैलिब्रेशन को कॉन्फ़िगर करने के लिए भी ये स्ट्रिप्स का बहुत बड़ा योगदान होता है। तभी आप densitometer की हेल्प से इनके जो ये स्क्वायर्स जिस तरीके से आपको स्ट्रिप्स बनाई गई हैं उनके कलर्स की डेंसिटी के अकॉर्डिंग आप मेजर कर सकते हैं कि आपका densitometer भी आपको यही रीडिंग्स देता है या नहीं। तभी आप कॉन्फ़िगर कर पाएंगे कि आपके प्रिंटेड मटेरियल में और जो आपका जॉब डिजाइन है उसमें कितना फर्क है या नहीं है। तो इस तरीके से आपका densitometer आपके यूज आता है जब आप printing करते हैं, साथ ही डिजाइन करते हैं, डिजाइन के बाद प्रूफिंग होती है, तो बहुत सारी जगह densitometer का यूज होता है। अब बात करें कि स्पेसिफिकली किस तरीके से densitometer अलग अलग जगह काम आता है, तो सबसे पहले अगर हम printing इंडस्ट्री की बात करें तो हमें प्रिंटेड जॉब की डेंसिटी मेजर करने के लिए, साथ ही नेगेटिव पॉजिटिव की मेजर करने के लिए, सी टी पी प्री प्रेस में जब आपके जो आपकी ऑफसेट प्लेट्स होती हैं या जो प्री प्रेस में प्लेट्स तैयार की जाती हैं उन पे आपके कलर की डेंसिटी के डॉट्स आ रहे हैं नहीं, उनको मेजर करने के लिए ये सब चीजें इस्तेमाल होती हैं। इसके बाद आपका जो densitometer है वो मेडिकल फील्ड में भी बहुत इस्तेमाल होता है। जैसे कि एक्सरे जो फिल्म होती है, एक्सरे की फिल्म जब जहां बनती है वहां पर उसके ऊपर जो फिल्म होती है उसकी ट्रांसमिशन की रेंज को भी मापा जाता है ताकि जो रिक्वायर्ड डिजायर्ड उसकी जो रिजल्ट्स हैं वो आ सके, इसलिए वहां भी इसका इस्तेमाल होता है। ऐसे ही रेडियो एक्टिव मटेरियल्स की जो कलर्स की डेंसिटी है उनको मेजर करने के लिए भी densitometer का यूज होता है। तो इस तरीके से densitometer एक काफी ज्यादा आपके यूसेज का है। अगर आप कलर से या डॉट्स डेंसिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वहां पर densitometer का इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते रहेंगे हर सोमवार, तब तक के लिए नमस्कार।